नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनियर प्रभात कुमाई सिंग निराला कुंसेंट्रक्शन यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों डिली की भाती आज एक और वीडियो लेकर में आप लोग के लिए हाजर हो गया हूं और आज की इ देख रहे हैं कि यहां साइट पे लगभग 10 कॉलम का काम चल रहा है और 10 कॉलम का जो सट्रिंग का काम है उसे ब्रीक वर्क के द्वारा ही बने आजा रहा है आप देख सकते हैं जैसे यहां पर भी देख सकते हैं तो सेम उसी तरीका का काम किया जा रहा है 9 इंची पे 12 आगे सकते हैं। यहां पर गल्ती होते रहता है। इह तो दोनों तरफ गाप डिर इंची और डिर इंची का रखना चाहिए। तो यह बहुत सारा गल्ती आप देखते होंगे। साइट पर जहां पर इइंट की मदद से बनाया जाता है। सट्रिंग वहां पर होता है जैसे यहां पर देखेंगे तो चारों तरफ से ब्रिक वर्क किया गया और बीच में हमारा कॉलम है वहां पर कास्टिंग किया जागा देखिए कैसे महंगा पड़ता है आपको इसके बारे में थोड़ा आप देख लिजी देखिए चारों तरफ से यहां पर brick work किया गया है उधर से भी किया गया है इसमें कितना टूटल ईंत लग रहा हुआ उसका कितना रुप्य का खर्चा हो रहा है एक कोलम का सट्रिंग में तो देखें एक तरफ का जो वाल है उसे करने में आपको पचास एट के लगा खपद हो रही है और चारों तरफ से किया गया मतलब आपको 200 इंट सिर्फ एक कॉलम का सट्रिंग में ही लग गया इंट का कीमत के बात किया जाए तो साथ रुपय परती पिस्त के हिसाब से भी करा है मतलब आपको 200 सिर्फ इंट में चला गया उसके साथ जो इसका बालू लगेगा सिमेंट लगेगा उसके साथ जो लेबर कोस्ट लगेगा वह एक्स्ट्रा है मतलब सिर्फ इतना कॉलम बनाने में ही आपको 20-25 रुपय खर्चा कर देंगे सिर्फ तीन फीट में ही तो यह तो समझदारी नह आगया कॉलम में मिलेगा वह आपको मजबूति यहां पर नहीं मिल पाएगा कैसे नहीं मिल पाएगा आई समझते हैं जब आप प्लाइवुड या फिर लक्री का सट्रिंग बनाते है कॉलम के लिए तो ढलाई कि एक दिन के बाद उससे आप खोल देते हैं फिर उसमें अच है कि चाहला लेंगे जादा है कि बन Verkehr प्लाइव को पानी इसका है है उसे नहीं आप और और ऑख इसके करन आपका कॉलम है और आपका तो आप प्लिंस लेबल के उपर करेंगे ताकि दो तरफ से आपको पट्रा लगाना पड़ा है नीचे में आपको चारो तरफ से यहां पर लगाना ही पड़ता है तो इससे आपको बचना चाहिए मैं यहीं बोलूगा कि सारा चीज देखते हुए अपने काम को बनाए अपने गञाना खर को मचबुत बनाए दोस्तो उमीद है वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो द्मस्कार